Rajat और आशिका की फर्स्ट कोर्ट हियरिंग है, जहां पर सई की कस्टडी के लिए Rajat और आशिका के बीच में होने वाली है बहुत बड़ी बहस, जहां पर दोनों पक्ष अपनी अपनी दलीलें पेश करेंगे। यहां पर सई बहुत टाइम बाद अपने पापा को देखकर बहुत ज़्यादा emotional हो जाती है और उनसे गले लग जाती है। वहीं पर Rajat भी अपनी बेटी सई को देखकर काफ़ी emotional हो जाता है और वो चाहता है कि सई की कस्टडी कैसे भी करके उसे ही मिले, आशिका को वो नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि जो माँ अपनी छोटी बच्ची को छोड़कर इतने साल पहले चली गई थी, अब वो अपनी बेटी का क्या ही ख्याल रखेगी। तो यहाँ पर अभी सभी नहीं है जिस दिन कोर्ट की फर्स्ट हियरिंग है, लेकिन यहाँ पर अभी कुछ भी फैसला कोर्ट ने नहीं सुनाया है और कोर्ट ने Rajat और आशिका को कुछ दिन का टाइम और दिया है ताकि वो अपनी दलीलें और अच्छे से पेश कर सके और कोर्ट को भी अपना डिसीजन लेने में आसानी हो। तो देखते हैं अब सई की कस्टडी किसे मिलती है। आप लोगों को क्या लग रहा है कमेंट करके बताएं।